हेलो दोस्तो स्वागत है आपका मेरे और आपके यूट्यूब चैनल फाइनेंस वाला में तो दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं ICICI Prudential Small Cap Fund के बारे में ये दोस्तो एक Equity Based Small Cap Fund है इसका Direct Plan और Growth Option जानेंगे हम इस वीडियो में इस Fund ने दोस्तो पिछले एक साल में 47.24% का Return निकाल के दिया है Detailed Analysis करेंगे हम इस वीडियो में इस Fund की तो चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए पिछले तीन सालों की दोस्तो बात करें तो इस Fund ने ये Fund launch हुआ है तब से इस Fund ने Annually 18.80% का Return निकाल के दिया है और बात करें अगर हम इस Fund की NAV Value की एक यूनिट की तो दोस्तो इस Fund की एक यूनिट की NAV Value या फिर हम कहें Net Acid Value 87.26 रुपीज की है आप इसमें 100 रुपीज से मिनिममम S.I.P. मोड में इंवेस्टमेंट शुरू कर सकते हैं मान लीजिए दोस्तो अगर कोई बंदा 500 रुपीज 500 रुपीज की S.I.P. शुरू करता है इस Fund में अगले 3 सालों के लिए और जो रिटर्न है अगर हम पिछले 3 सालों वाला 31.61% मान के चलें तो दोस्तो तीन सालों बाद उस बंदे की Fund Value 30,192 रुपे एप्रॉक्सिमेट हो जाएगी लेकिन दोस्तो ये जो पिछले 3 सालों का रिटर्न है ये जरूरी नहीं के आगे भी इतना ही रहे ये कम जादा भी हो सकता है उसी के हिसाब से आपकी Fund Value भी यहाँ चेंज हो जाएगी और दोस्तो अगर कोई बंदा 5,000 रुपे लमसम डालता है अगर इस Fund में अगले 3 सालों के लिए रिटर्न हम इस केस में भी अगर पिछले 3 सालों का 31.61% लेके चलें तो बंदे की दोस्तो जो अप्रॉक्सिमेट Fund Value हो जाएगी वो हो जाएगी एक 11,397 रुपीज लेकिन ये जो रिटर्न है दोस्तो फ्यूचर में कम जादा भी हो सकता है तो सेम उसी की तरह Fund Value भी फिर चेंज हो जाएगी इस Fund की दोस्तो कुछ Information के बारे में जान लेते हैं पिछले 11 सालों से ये Fund चल रहा है इस Fund का Fund Size दोस्तो 7,172.7 क्रोड का है Locking Period कोई नहीं है Exit Load 1% है जो मैं आगे बताऊंगा आपको Expense Ratio की बात करें तो 0.55% का है दोस्तो इस Implications की बात करें तो अगर आप अपने पैसे को एक साल से पहले निकालोगे तो आपको Exit Load Charges के साथ-साथ 15% का Short Term Capital Gain Tax भी देना होगा लेकिन अगर आप अपने पैसे को एक साल बाद निकालते हो तो आपको Long Term Capital Gain Tax 10% का देना होगा वो भी तब देना होगा अगर आपका Per Financial Year जो Return है वो 1,00,000 से जादा का है 1,00,000 से कम है या 1,00,000 है तो उस पे आपको कोई भी Tax नहीं देना है अच्छी बात दोस्तों यहाँ पे यह है कि Per Financial Year जो आपका 10% का वो आपको 1,00,000 के उपर के Return पे देना है For example अगर आपका Return Per Financial Year 2,00,000 का है तो पहले 1,00,000 पे आपको कुछ नहीं देना है उपर के 1,00,000 पे आपको 10% का Long Term Capital Gain Tax देना है Exit Load दोस्तों मैंने आपको बताया था अगर आप अपने पैसे को 1,00,000 से पहले पहले निकालते हो तो आपको 1% का Exit Load Charges देने होंगे लेकिन अगर आप अपने पैसे को 1,00,000 के बाद निकालते हो तो आपको कोई भी Exit Load Charges नहीं देने होंगे फंड मैनेजर की बात करें तो दोस्तों हरिश बिहानी जी पिछले 9 सालों से फरवरी 2015 से लेकि अभी तक इस फंड को मैनेज कर रहे हैं रिस्क एंड रेटिंग की बात करें तो दोस्तों ये जो फंड है ये वेरी हाई रिस्क काटेगरी में आता है बिकोज ये एक इक इक्विटी बेस्ट फंड है और बात करें इसकी रेटिंग की तो दोस्तों एंजल वन ने इसको 3.5 स्टार रेटिंग दी है क्राइसिल ने इसको 4 स्टार रेटिंग दी है मौर्निंग स्टार ने इसको 3 स्टार रेटिंग दी है और value research ने दोस्तो 4 star rating दी हुई है top के sectors देख लेते हैं दोस्तो यहाँ पे सबसे ज़ादा आपका पैसा invest हो रहा है तो auto components में सबसे ज़ादा 11.73% आपका पैसा invest हो रहा है debt sector में दोस्तो 9.87, thereafter आता है industrial products, उसके बाद आता है दोस्तो construction उसके बाद आता है chemical and petrochemicals, cement and cement products, capital markets में आपका 5.82% पैसा लग रहा है pharmaceuticals and biotechnology, उसके बाद आता है retailing, thereafter दोस्तो आता है IT services जिसमें कि आपका 3.34% पैसा invest हो रहा है तो दोस्तो यह थे top के sectors जिनमें सबसे ज़ादा आपका पैसा invest किया जा रहा है अब दोस्तो देख लेते हैं कि इस fund में वो top के stocks जिनमें सबसे ज़ादा पैसा आपका invest हो रहा है सबसे ज़ादा आपका पैसा traps में 9.8% invest हो रहा है science में 3.1% निपोन life industries में 2.85% आगे दोस्तो बात करें तो कलपतारू projects देर आफ़र आता है grind well, noton उसके बाद मारुती सुजूकी ओटो मॉबाइल सेक्टर का stock है उसके बाद आता है दोस्तो लार्सनें टर्बो उसके बाद रोलेक्स रिंग्स उसके बाद आता है दोस्तो brigade enterprises जो कि एक reality based stock है जिसमें कि आपका 2.05% पैसा invest हो रहा है तो दोस्तो ये top के वो stocks थे जिनमें की आपका सबसे ज़्यादा पैसा ये fund invest कर रहा है तो दोस्तो हमने आपके साथ पूरी की पूरी जानकारी इस fund की साजा कर दी आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को like कीजिएगा और अगर आप भी अपना account mutual fund के लिए खोलना चाहते हैं तो आपको angel1 का और धन आपका link description में मिल जाएगा अब वहाँ पे click करके अपना account खोल सकते हैं बाकी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को like कीजिएगा जादा साथ आपने दोस्तों में share कीजिएगा और चैनल को subscribe कीजिएगा मिलते हैं नई वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक केर